क्वेश्चन नंबर 48, विकास अपने वेतन का 80% खर्च कर देता है, यानी विकास की अगर मैंने इनकम 100 मानी है तो विकास एक्सपेंडिचर 80 रुपए है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। उस 100 रुपए कमाता है, 80 खर्च करता है, तो उसकी सेविंग क्या होगी? तो उसकी सेविंग 20 रुपए होगी अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। कहता है उसके वेतन में 25% की वृद्धि हो, यानी 100 की जगह विकास अब 125 कमा रहा है, और उसके वेतन में 15% की वृद्धि हो, यानी इसका 15%, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यानी 12 इसमें जोड़ दोगे 92 आएगा। 125 में 92 को घटाओगे प्यारे दोस्तों, 3 ऐसे आएगा और 3 फिर आएगा। तो उसकी बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? मासूम से दोस्तों, पहले उसकी बचत 20 थी, आज 33 हो गई, तो कितने परसेंट की वृद्धि हो गई? दोनों का अंतर 13 बटा 20 गुणे 100। बहुत बेसिक तरीके से सिखा दिया है प्यारे दोस्तों। तेरह पचे पैंसठ परसेंट की क्या हो गई? वृद्धि हो गई। The right answer of this question guys 65% आएगा। बोलो मगर प्यार से, 65% is the right answer of this question. हर चीज सीखेंगे, धीरे धीरे हर चीज को जानेंगे। चलिए 48 के बाद 49 नंबर क्वेश्चन कहता है ए और बी दोनों के वेतन का योग 4300 है। ए अपने वेतन का 95% खर्च करता है और बी अपने वेतन का 80% खर्च करता है। यदि उनकी बचत राशियां समान है, अब ये चीज मेन पॉइंट ये है, यानी उनकी सेविंग क्या है, their saving are the same, यानी उनकी जो बचत है वो समान है। पहले बोलो हाँ, अगर 95% खर्च करता है तो बचाता कितना है ए, तो ए बचाता है 5%, और अगर बी 80% खर्च करता है तो बचाता कितना है 20%। कितना परसेंट? 20%। और दोनों केस में ये वैल्यू क्या होंगी, बराबर हो जाएंगे, यानी ए 5% बचाता है और बी 20% बचाता है, यानी इसका रेशियो देखेंगे ए अपॉन बी का 20/5, यानी फोर इज टू वन हो जाएगा, फोर इज टू वन हो जाएगा। तो कहता है व्हाट इज ए सैलरी। प्यारे दोस्तों प्यारे दोस्तों, 4 और 1 होता है 5, और यही 5 बराबर उनकी सैलरी कितनी है 4300 के, यानी 1 बराबर इसका डबल कर दो 860 के, और हमें 4 की वैल्यू चाहिए, 4 का इत्थे और 4 का उत्थे गुणा कर दो, 0 ऐसे छह चौक चौबीस दो हासिल, आठ चौक बत्तीस दो चौंतीस, चौंतीस सौ चालीस इसका आंसर आएगा। यानी क्वेश्चन नंबर 49 का आंसर 3440 आएगा। हमेशा याद रखिए, कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ेगा वो बढ़ेगा। हर चीज को सीखेंगे मगर प्यार से। कोको लाइक बोलो हाँ। प्यारे दोस्तों, 49 के बाद 50 नंबर क्वेश्चन, रवि का वेतन मोहन के वेतन से 20% अधिक। यदि मोहन का वेतन 1600 है तो रवि का क्या? बेसिक क्वेश्चन। अब देखो, रवि का वेतन मोहन के वेतन से 20% अधिक है। इसका अर्थ यह हुआ कि अगर मोहन 5 रुपए कमाता है तो रवि 6 कमाएगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। भाई 20% अधिक, अगर मोहन 100 रुपया कमाता है तो रवि 120, अगर हम रेशियो में देखेंगे तो सिक्स इज टू फाइव। कहता है यदि मोहन का वेतन, यदि मोहन का वेतन 1600 है, यानी 5 बराबर 1600, 1 बराबर 320 के हो जाएगा। तो हमसे कहता है प्रभु रवि का वेतन बताओ, 320 गुणे 6, छह दूनी बारह, छत्तीस अठारह, एक उन्नीस, उन्नीस सौ बीस आंसर आएगा। The right answer of this question 1920 आएगा। बोलो मगर प्यार से। हर चीज को धीरे धीरे सीखेंगे और हर चीज को हम लोग जानेंगे। सभी लोग मोहब्बत से पढ़िए और बाकी चर्चाएं तो अंत में होती रहेंगी मेरे प्यारे दोस्तों। पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा। अशोक भाई अपनी मासिक आय का 10% व्यय करते हैं और प्रति माह 5400 की बचत करते हैं। अच्छा ये बताओ, अब मान लो हम जो कमाते हैं वो एज ए 100% होता है, अब 5400 खर्च कर देते हैं, बोलो हाँ नहीं, 5400 का बचत है, 10% व्यय करते हैं, यानी 90% तो बचाते हैं, क्योंकि हर चीज तो 100% होती है। तो 90% की वैल्यू 5400 के और हमें 100% की वैल्यू चाहिए। सीखो मगर प्यार से। कहते हैं इसमें किसका गुणा करोगे, 60 का, न चौक चौवन, तो यहां पर भी 60 का गुणा कर दोगे और ये 6000 आ जाएगा। The right answer of this question, question number 51, 6000 आएगा।
इक्यावन के बाद बावन नंबर क्वेश्चन कहते मॉरिस भोजन पर अपनी आय का 25% खर्च करता है और उसे 1000 की वेतन वृद्धि मिली, लेकिन उसने खाद्य वस्तु पर अपना खर्च नहीं बढ़ाया, नतीजन भोजन पर उसका खर्च गिरकर 20% हो गया। उसकी प्रारंभिक आय क्या है? ये क्वेश्चन 5 सितारा क्वेश्चन है। सर ऐसा क्यों? भैया आजकल ऐ-, ऐसे क्वेश्चन आएंगे तभी तुम फंसोगे, तब कहोगे पेपर कैलकुलेटिव आता है। बस ऐसे ही क्वेश्चन में बच्चा घबराता है। इसे 5 सितारा समझो मेरी नजर से, और प्रकाश कॉन्सेप्ट यहां सीखेंगे, यानी PC concept, that is called Prakash concept. ध्यान देना, मॉरिस भोजन पर अपनी आय का 25% खर्च करता है। मान लो मॉरिस की आय 100 थी तो ये उसका 25% खर्च करता है। बोलो हाँ, तो 25% लिख दो या 25 से लिख दो, वो 100 का खेला है। क्या मेरी बात आप तक पहुंच रही है? बोलो हाँ, 25% लिख दो, समझे नहीं, क्योंकि 100 का 25% निकालोगे जो भी होगा, या ये समझो आप मोटा मोटा समझो, मॉरिस के पास जो भी होगा वो एज ए 100% होगा, पहले बोलो हाँ, और इसका 25% वो क्या कर रहा है, खर्च कर रहा है, एक्सपेंडिचर, ये बोल रहा है। अब किसी को कोई तकलीफ नहीं। मॉरिस भोजन पे अपनी आय का 25% खर्च करता है, जो भी कमाता है वो उसके लिए एज ए 100% होता है और उसका 25% वो खर्च करता है। उसने 1000 रुपए की वेतन वृद्धि मिली, यानी किस्मत चमक गई। दीपावली का त्योहार समझ लो या कोई और त्योहार जहां बोनस मिलता है, तो 1000 रुपए का उसका बोनस बढ़ गया, बोनस बढ़ गया यानी सैलरी बढ़ गई, लेकिन उसके खाद्य वस्तु पर अपना खर्चा नहीं बढ़ाया, यानी पहले जो 25% था वही रहा। कहता है भोजन पर उसका खर्च गिरकर 20% हो गया। अब ये 20% किसका? मेरे मासूम से दोस्तों, 20% इस वैल्यू का, क्योंकि राइट नाउ मॉरिस की जो इनकम है वो ये हो गई, इसका 20%, तो 100 का 20% तो 20 ही ले लो, 20% ही लिखो, कोई दिक्कत नहीं, मेरी बात समझो। और 1000 का 20% 200 होता है। दोनों केस में उसकी कोई वृद्धि नहीं हुई, यानी ये 25% बराबर दिस वन, 25 में अगर 20 गया तो 5% आया, और यही 5% बराबर अगर 200 के है, हर चीज 100% होती है, 20 का इत्थे 20 का उत्थे, यानी मॉरिस की अगर इनकम की बात करें 4000 है। किताब से हटकर ये सोल्यूशन है, that is called Prakash solution.
4000 is the right answer of this question. अच्छे क्वेश्चन को सीखो। अब आप लोग इस क्वेश्चन को कैसे करोगे? किताब में एक्स से करके सॉल्व किया होगा। आप मेरी तरह से एक बार सोचो, क्वेश्चन को भूल जाओ, मेरी कहानी सुनो। मेरी इनकम जितनी भी है वो एज ए 100% है, बात को समझ, यानी 100% कमाता हूं। अब मैं इसका 25% खर्च करता हूं, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो मालूम चला कल, कल ही मेरा मालिक मुझसे खुश हो गया, 1000 रुपया इनकम बढ़ा दी। पर अब ऐसा तो नहीं कि इनकम बढ़ा दी हमारे खर्चे एकदम बढ़ गए, एकदम नहीं बढ़ेंगे। पहले बात को समझो। तो कह रहा है जितना पहले खर्चा था आज की डेट में भी उतना ही कर रहे हो, तो उतना ही कर रहे हैं, पर खर्चे का जो PERCENTAGE है वो कम हो गया, क्योंकि इनकम बढ़ी तो खर्चे का PERCENTAGE कम हुआ। तो 20% है तो 100 का 20% 20 ही मान लो, और 1000 का 20% 200। पहले का 25% अभी का इतना परसेंट, मतलब इतनी वैल्यू, दोनों बराबर है। 25 में अगर 20 जाएगा तो 5 आएगा, पहले बोलो हाँ, और 200 तो 5% की वैल्यू अगर 200 है तो 100% किसके होगा, 4000 के हो जाएगा। बोलो बोलो, टेल टेल, कोई तकलीफ? किसी को तकलीफ नहीं होना चाहिए, क्लियर है? अब कोई बच्चा कहता है सर हमें तो ये तरीका ही नहीं समझ में आया, वाई दिस कोलावरी, चाहे आप कितना भी कर लो, चाहे बीच गंगा जी में खड़े हो जाओ, हमें ये तरीका ही नहीं समझ में आएगा। तो Prakash Sir कुछ नहीं कहेंगे, बेसिक बताएंगे आपको। पहले मॉरिस की इनकम एक्स थी, इसका खर्चा क्या था, एक्स का 25% यानी 25/100। अब मॉरिस की इनकम एक्स प्लस हजार हो गई, एक्स प्लस हजार हो गई, और अब मॉरिस का खर्चा 25% है, सॉरी 20%, तो इसका 20%। कुछ नहीं करना, अब ये दोनों बराबर है, चुपचाप सॉल्व करना, एक्स निकालना, जो एक्स आएगा वही आंसर है। किताबी तरीका आप देख लीजिए, समझ गए, यही किताबी तरीका। आप कुछ बच्चे ये नहीं सीख पाएंगे, हम जानते हैं महान है, तो वो ऐसे सीखेंगे। पहले मॉरिस की इनकम एक्स थी, एक्स का 25% खर्च करता था, फिर इनकम 1000 बढ़ गई, एक्स प्लस 1000 हो गई, अब उसका 20% खर्च कर रहा है। अब ये तो देवताओं समझते हो, पहले बोलो हाँ। अब देवताओं जब इसको समझते हो तो वही लिखा हुआ है, 100% का 25%, अब x की जगह 100 है तो उसका 25%, और 100% प्लस 1000 यानी x प्लस 1000 का 20%, इसका 20% निकालेंगे तो 20% प्लस 200, दोनों में प्रभु वैल्यू बराबर होगी, then you will get the right answer. अभी फिर से आएगा तब फिर सिखाएंगे, बात बराबर है, नजरिया बदलते हैं हम।
अरुण की आय बाला की आय की 150% है। देखो अरुण और बाला, अरुण बाला और आगे जाकर चंदू भी है। अरुण की इनकम 150% का अर्थ होता है 3/2। तो अगर बाला 2 कमाते होंगे तो अरुण 3 कमाते हैं, इसका अर्थ यह है। मोर कहीं नहीं बोला गया। अरुण की इनकम बाला की आय का 150% है, 2 का 150% 3 होता है। चंदू की आय अरुण की आय का 120%, 120% का अर्थ होता है 6/5। तो इसकी अरुण की आय अगर 5 है तो चंदू की 6, इसका अर्थ यह है। और मेरे प्यारे दोस्तों रेशियो आप जानते हो कि 5 का यहां गुणा कर लो और 3 का यहां गुणा कर लो, ये हो गया 15, 10 और 18। हमसे कहता है अरुण बाला चंदू की कुल आय 86,000 है, सभी को जोड़ोगे शायद 43 आएगा, यही 43 यूनिट बराबर 86,000 के, यानी एक बराबर 2000 के। तो कहता है चंदू की आय क्या होगी, चंदू की आय क्या होगी, यानी इस 18 में 2000 का गुणा कर लो, 18 दूनी 36,000 हो गया। 36,000 इज द राइट आंसर, यानी 53 का जो आंसर आएगा वह 36,000 आएगा। किसी को कष्ट नहीं होना चाहिए, बोलो मगर प्यार से, बोलो बोलो, टेल टेल, हर चीज सिखाएंगे मगर मोहब्बत से। 54 नंबर क्वेश्चन, अब ये अच्छे क्वेश्चन की श्रेणी में आपको बता दें, आने वाले भविष्य में जब आपकी जॉब लग जाएगी, 4 पैसे कमाने लग जाओगे, तो आपके जीवन में एक वर्ड जुड़ जाएगा जिसका नाम है ईएमआई। ईएमआई जुड़ जाएगा, ठीक है। ईएमआई कैसे? अब जैसे मान लो सरकारी नौकरी लग गई, पहले मेरी बात को सुनो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सरकारी नौकरी लग गई, अब अपने घर में गए तो मालूम चला फ्रिज नहीं है, और सरकारी नौकरी तो आने लग गई, तो बैंक गैंग के थोड़ा सा कार्ड वार्ड मिल जाते हैं बैंक के, तो अब क्या करोगे, फ्रिज खरीदोगे ईएमआई में, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि एकदम 2 लाख सैलरी आ रही है और जो सैलरी आ रही है उसमें सभी चीज को मैनेज करना है, तो फ्रिज खरीदना है, चलो ऐसा करते हैं ईएमआई में ले लेते हैं। अच्छा 20,000 की फ्रिज है, 4-4 हजार की किस्त हो जाएगी, तो वो आपको मालूम नहीं चलेगा। फिर थोड़ा सा प-, एक आध साल बीत गए, अब भोकाल टाइट करना है तो एप्पल का फोन खरीदना है, अब एप्पल का फोन भी खरीदना है तो वो भी किसमें, ईएमआई में। यानी जिंदगी में फिर आपके चालू हो जाएगी क्या, ईएमआई। जितने भी लोग क्रेडिट कार्ड लेते हैं, नाइंटी परसेंट, हंड्रेड परसेंट नहीं बोल रहा हूं, नाइंटी परसेंट क्रेडिट कार्ड इसीलिए लिए जाते हैं जिससे हम लोग ईएमआई में सामानों को खरीद लें। मतलब पहले से हमारे पास बैंक का कर्जा, मतलब बैंक का पैसा होता है जिसका हम इस्तेमाल करते हैं और पैंतालीस दिन जैसे जिसकी बैंक है उस हिसाब से पेमेंट करते हैं। समझ गए? होता है, बहुत बड़ी चीज है हर एक व्यक्ति की जिंदगी में। सोमनाथ की वार्षिक आय चौबीस लाख है, बहुत है। प्रत्येक माह वह अपने वाहन के लिए चालीस हजार की ईएमआई देता है। देखो भले चौबीस लाख रुपया कमाता है, पर उसने जो भी सामान खरीदा है किसमें खरीदा है, ईएमआई ने। यही कड़वा सत्य है। उसकी मासिक आय का कितना प्रतिशत ईएमआई में जा रहा है, तो चालीस हजार रुपया देता है ये प्रत्येक मंथ। और जो इसके इनकम है चौबीस लाख, ये बारह मंथ की इनकम है, एनुअल पैकेज बोला जाता है। तो बारह से यहां भाग दोगे, चलो ऐसे कर लो, और गुणे सौ, दो जीरो से दो जीरो, एक दो तीन, एक दो तीन, बारह से ये दो बार, दो से ये बीस बार, यानी अपनी सैलरी का बीस परसेंट वो कार का क्या दे रहा है, ईएमआई दे रहा है। फिलहाल कार की जगह हो सकता है उसने मकान लिया हो, क्वेश्चन में कार बोल दिया है तो बात की बात है। वह बीस परसेंट अपनी जिंदगी का क्या दे रहा है, ईएमआई दे रहा है। पहले बोलो हाँ। प्यारे दोस्तों, ईएमआई का बड़ा खेला होता है। चलिए अब यहां कहता है औसतन मीनू अपने मालिक, मीनू अपने मासिक वेतन का पंद्रह परसेंट खरीदारी रेस्तरा मॉल में जाने पर उपयोग करती है, शेष का चालीस परसेंट खर्च में उपयोग हो जाता है और पैंतालीस परसेंट बचत में जाता है। यदि एक महीने में वह घर का इतना, अब एक चीज समझो, इन क्वेश्चनों में जितने भी ग्रुप डी में क्वेश्चन आए इसमें हल्का सा एरर है, हल्का सा एरर, और हर एक क्वेश्चन में, हर एक क्वेश्चन में सर कैसे देखो, और आपको समझना पड़ेगा मेरे भाई। देखो इसमें मैं आप कुछ नहीं कर सकता, पहले आप क्वेश्चन को पढ़ो, हर एक में एरर है। मीनू अपने मासिक वेतन का पंद्रह परसेंट खरीदारी में, मीनू जो भी उसकी सैलरी होगी एज ए हंड्रेड परसेंट होगी, इसका पंद्रह परसेंट मीनू किसमें, शॉपिंग में खर्च करती है। ठीक है भाई, कर लो भाई शॉपिंग जितनी करनी हो।
अब एक चीज समझो, इसने जो वर्ड यूज किया है उसके बाद शेष 40% घर के उपयोग में हो जाता है। इन जनरल जो शेष शब्द निकलता है, देखो पेपर में ये क्वेश्चन बड़े गंदे हो गए, ये वाला मतलब इसकी भाषा गंदी है। शेष का अर्थ ये होता है ये बचा 85% और इसका 40% खर्च करते, इसका अर्थ ये होता है मेरे भाई। चाहे 500 लोगों से पूछ लो, पांच का 20 ऐसे दो हासिल और आठ चौक बत्तीस दो चौंतीस और एक ठो जीरो ये, यानी 34%। अब जीरो हटा दो क्योंकि दो दो बार परसेंट है, 34%। अभी समझना मेरी बात, 34% वह घर के लिए खर्च करती है, ठीक है, घर के लिए, और 45% उसकी बचत है। हिंदी इंग्लिश में क्या क्वेश्चन अलग लगा है क्या? और इतना देखो हिंदी इंग्लिश में भी कुछ गड़बड़ है शायद, हमें तो ज्यादा दिख ही नहीं रहा, ये 15% ये 40% दिख रहा है, 45% गायब है ये इसमें। चलो कोई बात नहीं। अब ये अगर 34 कम करेंगे तो जो वैल्यू आएगी वही इसकी सेविंग होगी। पर यहां पर भाषा में खेल गया है। पहली बात तो इसका इंग्लिश वर्जन क्या हो गया, गलत है, इंग्लिश वर्जन गलत है, क्वेश्चन एक ही है क्योंकि इंग्लिश वर्जन में कहीं 45 नहीं लिखा। दूसरी बात, इस क्वेश्चन में बहुत मिस्टेक है मेरे भाई। मिस्टेक क्या है उसको भी हम समझाएंगे, इसलिए मैं बहुत पेशेंस रखे हूं। मैं तो इसको कराने ही नहीं वाला था, पर पेपर में पूछा गया तो बताना पड़ेगा। यहां पर हमें ये शेष शब्द को हटाना पड़ेगा, बस इस क्वेश्चन में हमें ये रिमेनिंग वर्ड को हटाना पड़ेगा। फिलहाल इंग्लिश में तो एरर है पूरा का पूरा, हिंदी में भी एरर है, शेष को हटाना पड़ेगा। 100% इनकम होती है, 15% सेविंग में, शॉपिंग में, 40% वो अपने घर के खर्च में, तो बचा कितना, 45% उसकी बचत में। तो कह रहा है यदि एक महीने में वह घर खर्च में 40,000 खर्च करती है, एक महीने में घर खर्च में 40,000 खर्च करती है, यानी 40% की वैल्यू 40,000 है, तो उसकी वार्षिक आय क्या, यानी हंड्रेड परसेंट होगी, यानी दो जीरो लगा दो और फिर तीन ठो जीरो लगा दो, एक लाख इनकम होगी। तो कहीं ना कहीं आप एक चीज देखो कि हर जगह खेला है, हर जगह खेला है। अब एक लाख की जगह भी दस लाख ठोके हुए हैं, पहले बोलो हाँ। तो प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन में क्या है, एरर है, पहले बोलो हाँ, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या है, एरर है, ये बात याद रखना, अन्यथा आपका आंसर गलत आएगा। आप कितना भी कोशिश कर लो, कुछ बच्चे कोशिश कर रहे होंगे, ठीक है, कुछ कोशिश कर रहे होंगे, सबका आंसर गलत आएगा, यही सत्य है। सभी लोग पहले कमेंट करो इस क्वेश्चन के लिए। देखो तो ये क्वेश्चन में एरर है, फिर समझो। मीनू अपने मासिक वेतन का पंद्रह परसेंट खर्च रेस्तरा पे खर्च करती है और मॉल में जाने का उपयोग करती है, शेष नहीं होगा। चालीस परसेंट घर के खर्च पे उपयोग करती है, यानी सौ का चालीस परसेंट चालीस, तो चालीस पंद्रह पचपन, तो सेविंग यही पैंतालीस हो रहा है, ठीक है। पैंतालीस परसेंट उसकी बचत में जाता है। यदि एक महीने में वो घर में चालीस हजार खर्च करती है, यानी चालीस परसेंट बराबर चालीस हजार के, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर इतना, ठीक है, और वो भी एक लाख आएगा, एक लाख आएगा। और यहां सारे ऑप्शंस अलग हैं, ठीक है। पहली बात तो ये समझो, तो ये चीज हो गया। अब हम आगे आंसर निकालते हैं, तो कहता है तो उसकी वार्षिक, वार्षिक आय कितनी है। अब अगर वार्षिक आय बोला जा रहा है तो कहीं ना कहीं इस एक लाख में बारह का गुणा कर दीजिए, अब आपका आंसर मिल जाएगा बारह लाख आंसर, बारह लाख आंसर, क्योंकि हमसे ईयरली पूछा जा रहा है what is her annual income. ये लाइन मैंने नहीं पढ़ी थी, ये हकीकत है, इसको हम गलती स्वीकार करते हैं। बाकी इंग्लिश में पैंतालीस परसेंट का कहीं बोला नहीं गया, तो इसलिए इंग्लिश वर्जन एरर है। हिंदी में शेष शब्द को हटाना पड़ेगा, यानी बारह lakh is the right answer. Clear है मेरी बात, सब लोग समझ गए? अभी ऐसे कई क्वेश्चन आएंगे और सारे ग्रुप डी में ऐसे ही बोले गए हैं। अभी सारे पहले वो दिखाएंगे। पचपन के बाद ये नहीं, अभी रुक जाओ।
अब देखो 55 के बाद 58 नंबर, फिर से देखो, फिर से प्रत्येक माह कृतिका अपनी आय का 30% खर्च खर्च 30% घर के किराए पर, शेष का 60% घरेलू व्यय पर। हाँ यहां कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि यह 30 60 90 हुआ तो कोई दिक्कत नहीं, वरना दिक्कत थी। एक सेकंड अभी आएगा ऐसा और, शायद ये वाला है। मीनाक्षी अपने मासिक वेतन का औसतन 10% खरीदारी में, हर एक बंदे की इनकम एज ए 100% होती है, 10% वो शॉपिंग में खर्च कर रही है। फिर कह रहा है शेष अस-, शेष 80% घरेलू खर्चों पे व्यय, तो यहां शेष शब्द नहीं होगा, यहां रेस्ट शब्द नहीं होगा, 80% वो हाउस होल्ड पे एक्सपेंडिचर कर रही है, यानी 80% ये हो गया। और 10% की उसकी बचत होती है, यानी 10% उसकी सेविंग हो रही है। यदि मासिक घरेलू व्यय 48,000 है, यानी यही 80% की वैल्यू 48,000 है, यानी इसका 6,000 का गुणा करेंगे तो उसकी मासिक आय क्या होगी, 100% में 6,000 का गुणा कर दो तो कहीं ना कहीं अड़छंग अड़तालीस नहीं 600 का गुणा होगा, सॉरी फॉर दैट, 600 का गुणा होगा, 100 का गुणा, ए, 600 का गुणा करोगे 60,000 उसका आंसर आएगा, ये होगा। आप सुनो, ये भी हम करके दिखा देते हैं कि अगर हम रिमेनिंग लेके चलते तो क्या आंसर होता। 100% ऐसे लोगे, 10% ये बचा 90%। मेरी बात को समझना, 90 का शेष होता है, 90 का, 90 का शेष, 90 का शेष मतलब 80%, 72 होता है। और यही 72%, क्योंकि खर्चा तो यही कर रहा है, 72% की वैल्यू 48,000 की होगी। और यहां से आप निकालो, देखो करके बताना बहुत जरूरी है। 24 से ये दो बार में जाएगा यानी 2000, 24 से ये 24 से 72 यानी 3%, यानी 1% की वैल्यू 2000 बटा 3 और 100% तो दो जीरो इत्थे दो जीरो इत्थे, यानी 2 लाख बटा 3 आता, कोई भी ऑप्शंस नहीं होता। बात समझ में आई कि नहीं आई? पहले बोलो हाँ। तो इसीलिए हमें कॉन्सेप्चुअल पढ़ना पड़ेगा।
सभी क्वेश्चन नहीं गलत है, पेपर में इन क्वेश्चनों को सही घोषित किया गया है, आप इनमें वो नहीं कर सकते हो कि आप सोचो कि नहीं, आपको हम बता रहे हैं मेरे भाई। देखो अपना काम, दो या तीन क्वेश्चन ऐसे हैं ग्रुप डी के जो ऐसे ही है, इसीलिए हम बता रहे हैं, आप हमारी बात को समझो। अगर इसको रिमेनिंग करके करोगे तो आपके चारों ऑप्शंस नहीं मैच करेंगे। बात समझ में आई? तो यहां पर रिमेनिंग करके ये नहीं चाहता है, असली बात ये है, ठीक है। गलत आप पेपर वाले के नजरिए से देखोगे तो कुछ अलग ही सोच रहा होगा। पेपर वाला क्या सोच रहा होगा कि पंद्रह ये चालीस ये पैंतालीस टोटल हंड्रेड परसेंट हो गया, तो काहे को गलत बोलो। हाँ, तो पचपन हो गया। अब छप्पन को सीखते हैं, अब कोई दिक्कत नहीं, शायद दो या तीन थे। सीमा की वार्षिक आय पंद्रह लाख है, हर महीने वे तीस हजार की ईएमआई, जिंदगी का कष्ट ईएमआई, तीस हजार सीमा ईएमआई में देती है और पंद्रह लाख मोदी जी, पंद्रह लाख कुछ याद आता है मोदी जी हर महीने, तो यहां बारह से भाग दोगे क्योंकि मंथली आएगा, ये तो पंद्रह लाख एनुअल इनकम है, और इंटू कितना हंड्रेड, दो जीरो दो जीरो एक दो तीन एक दो तीन, बाकी तीस गुणे बारह ऊपर नीचे पंद्रह। अब कट्टा पिट्टी कर लो, पांच से ये तीन बार, पांच से ये छह बार, तीन से ये चार बार, छह चौक चौबीस percent answer. The right answer of this question. वैसे भी छप्पन भी है, पंद्रह लाख भी है, तो चौबीस परसेंट आंसर है, बाकी समझदार। बढ़िया क्वेश्चन आपकी जिंदगी का, जी हाँ बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये सब जिंदगी वाले क्वेश्चन है। ईएमआई भी जिंदगी का मुद्दा है, और पैसा आएगा तो कार भी खरीदोगे, एक नई भी होगी एक पुरानी भी होगी। सुने ना, किसी निजी कंपनी में कार करती है और उसकी वार्षिक आय तीन लाख है। सुनैना की आय कितनी है? तीन लाख। उसके पास एक नई और एक पुरानी गाड़ी है, उसकी आय का पांच परसेंट गाड़ी के रख रखाव पे है। कौन सी? नई गाड़ी पे पांच परसेंट और पुरानी गाड़ी के पुरानी पर नई के वैसे दो परसेंट ज्यादा खर्च, यानी पांच दो सात परसेंट। अगर न्यू कार लेता है तो पांच परसेंट का खेला है और ओल्ड कार में उसके सात परसेंट का। अब ऐसा तो है नहीं कि सुनैना अकेले गाड़ी चलाए, अब सुनैना के बच्चे चलाएंगे, हस्बैंड चलाएंगे, तो उसके पास दो गाड़ियां हैं, एक नई एक पुरानी, पर इनकम उसकी तीन लाख है, तो तीन लाख रुपया इनकम है। पर सुनैना बारह परसेंट अपनी दोनों, दोनों कारों में खर्च करती है पर एनम। PERCENTAGE से दो जीरो गए, बारह त्याए छत्तीस, सुनैना का छत्तीस हजार रुपया अपनी दोनों कार में खर्च होता है। Thirty six thousand is the right answer of this question. सत्तावन का आंसर क्या आएगा? छत्तीस हजार आएगा। ठोको लाइक, बोलो हाँ। क्लियर है? और मेरे प्यारे दोस्तों आपको बता दें, जब भी भविष्य में कार आर लोगे तो ये समझो कार का इंश्योरेंस भी हर साल पंद्रह हजार तो मान ही लो, पंद्रह हजार तो मान लो। बाकी आपकी कार मालूम चला आपने फॉर्च्यूनर खरीद ली तो फिर उस हिसाब से इंश्योरेंस होगा। मतलब तीन चार पांच लाख की कार है, समझ गए, उसकी जो का, कार की वैल्यू है पंद्रह सत्रह अठारह हजार रुपए आपको इंश्योरेंस भरना पड़ेगा। बाकी ज्ञान जब लोगे तब समझ में आएगा, भरना पड़ेगा। अट्ठावन नंबर, प्रत्येक माह कृतिका अपनी आय का तीस परसेंट घर के किराए पर, शेष का साठ परसेंट। यहां कोई कष्ट नहीं, इन जनरल हम लोग ऐसे ही पढ़ते हैं। हंड्रेड परसेंट है, कृतिका ने तीस परसेंट हाउस रेंट पे दे दिया। अब कृतिका की जो बचे पैसे वो सत्तर परसेंट, शेष का साठ परसेंट उसने खर्च कर दिया हाउस होल्ड में। ये हाउस रेंट और हाउस होल्ड या हाउस एक्सपेंडिचर, तो सात छंग बयालीस परसेंट, सात छंग बयालीस, तो बचा कृतिका के पास कितना? अट्ठाईस परसेंट। अट्ठाईस परसेंट कृतिका की सेविंग है। और जिन क्वेश्चनों में एरर आ रहा था उनमें ये तीनों चीज दे रहा था और तीनों का सम सौ हो रहा था। इसमें तीन नहीं दो दे रहा है, इसलिए इसको ऐसे ही करना पड़ेगा। अट्ठाईस परसेंट बराबर तिरसठ सौ के। तो मासूम से दोस्तों हमका चाहिए हंड्रेड परसेंट। कह रहा भैया तो उसकी कुल मासिक आय कितनी है? काटो सात से ये चार बार नौ सत्ते, सात से चार, चार नौ सत्ते तिरसठ, ये नौ सौ बार। किसका गुणा करोगे? पच्चीस का। इधर भी पच्चीस का गुणा कर दो, पच्चीस नवैया दो सौ पच्चीस और दो ठो जीरो, साढ़े बाईस हजार रुपए उसकी मंथली इनकम है। Then what is her totally monthly income? साढ़े बाईस हजार। बोलो बोलो, टेल टेल, यही इसका आंसर होगा मेरे प्यारे देशवासियों। अब कोनो दो लाख पच्चीस हजार लिख दे तो मेरी गलती है क्या? सौरभ गांगुली मेरे भाई, जीरो तो सही से लिखो मेरे भाई, जीरो का ही खेला है मेरे भाई जिंदगी में, ठीक है, बहुत बड़ा खेला है, ये बता दिए थे।
यहां पर भी देखते हैं, अब देखो यहां पर अलग क्वेश्चन है, हो सकता है वही मिस्टेक वाला। प्रमोद अपनी कार में पेट्रोल भरने के लिए मासिक वेतन का 10%, शेष 80% घरेलू काम, 10% वेतन बचाता है। तो यहां पर जो ये शेष शब्द यूज हो रहा है ये गलत है। हाँ, अब ये आपको अगर सेम क्वेश्चन आ रहा है, आप दिमाग लगाइए, 10 80 10 टोटल 100 होता है, 10 80 10 टोटल 100 होता है, ये यही चाहता है। फिर भी हम आपको करके दिखाएंगे, कल को ये ना कहे बाय दिस कोलावरी। इनकम हर बंदे की 100% होती है, 10% वो खर्च कर रहा है किसमें, पेट्रोल करेगा भाई, पेट्रोल महंगा है, वो भी कार चला रहा है। 80% खर्च कर रहा है किसमें, हाउस होम एक्सपेंडिचर में, और 10% उसकी सेविंग है। कहता है on a monthly basis if 24,000 household expenditure, यानी 80% की वैल्यू 24,000 है, यही बोल रहा है मेरे भाई। किसका गुणा करें, दो जीरो तो करना ही पड़ेगा, 300 का गुणा करो, आठ त्रिका चौबीस, तीन ठो जीरो, यानी यहां 300 का गुणा करोगे 30,000 उसकी मंथली इनकम हो जाएगी। कहता है व्हाट इज एनुअल इनकम, 12 का गुणा कर दो, बारह तिहाई छत्तीस, तीन लाख साठ हजार उसकी एनुअल इनकम हो जाएगी, तीन लाख साठ हजार, three lakh sixty thousand is the right answer. ठोको लाइक, बोलो हाँ। मेरी बातों को समझ गए? तो कुछ क्वेश्चन में उसने खेला कर दिया और उसको समझो मगर प्यार से। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे दोस्तों, मनोज अपनी आय का 33% खाने पर खर्च करता, उसे अपने वेतन में 1000 की वृद्धि। प्यारा क्वेश्चन है ये भी, ये वही क्वेश्चन है थोड़ी देर पहले वाला जिसको बच्चे समझ नहीं पा रहे थे जब हमने इसको हाईटेक बताया था। अब ये देखो, ये जो 52 नंबर दिख रहा है आरआरबी आरपीएफ एसआई, ये 2019 में पूछा गया। और जो ये है ये 2018 में पूछा गया, और ये ग्रुप डी में। दोनों क्वेश्चन सेम है, समझना। मनोज अपनी आय का 33% खाने पर खर्च करता है। माना मनोज की आय एज ए 100% है, 33% उसने फूड पर खर्च कर दिए।
उसने अपने वेतन पर हजार की वृद्धि प्राप्त की, यानी हजार रुपया मनोज का वेतन बढ़ गया। मनोज खुश, वेतन बढ़ गया, लेकिन उसने खाने पर खर्च नहीं बढ़ाया, जिसके कारण उसका खर्च कम होकर 27% हो गया, यानी इसका 27%। तो 27% ऐसे लिखो, हजार का 27% 270। पहले जो 33% जितना था आज उसकी वैल्यू इतनी हो गई, ये दोनों बराबर। 33 में 27 गया, यानी 5% की वैल्यू 270 हो गई, और 100% की वैल्यू 20 का इत्थे 20 का उत्थे, तो 27 दूना 54 ऑप्शन में ही नहीं है। लो Prakash Sir के साथ खेला हो गया, खेला हो गया, क्योंकि 33 और 27 का अंतर 6% होता है। 33 और 27 का अंतर 6% होता है, 6% बराबर 270 के हो गया। अरे 33 और 27 का अंतर 6%, 270 का भाग दे दो 3 से, 3 से भाग दे दिया या 6 से भाग दे दो, 1% की वैल्यू चौको चौबीस, एक परसेंट हो गया 45 के, तो 100% हो गया 4500 के, यानी उसकी इनिशियल इनकम 4500 रुपए थी, 4500 इज द राइट आंसर। बोलो बोलो, टेल टेल। प्यारे दोस्तों मोहब्बत से समझिए, मोहब्बत से। ये हो गया 4500 इज द राइट आंसर। अगर आपको ये नहीं समझ में आता कि सर नहीं समझा पाते हमको, तो ऐसे करो, पहले इनकम एक्स थी, एक्स का 33% खर्च कर रहे थे, अब इनकम एक्स के साथ साथ 1000 रुपया बढ़ गई, तो अब इसका जो है वो 27% खर्च कर रहे हो। देखना अभी बात वही है, 27%, PERCENTAGE से PERCENTAGE हटा दो, तैंतीस एक्स सत्ताईस एक्स, तो अंतर आया छह एक्स, और 27 गुणे हजार हो गया। जब 6 से भाग दोगे 4500 आंसर हो जाएगा, क्योंकि हमें एक्स चाहिए। क्या चाहिए? एक्स चाहिए। 4500 इज द राइट आंसर। ऐसे चाहो ऐसे कर लो, जैसे चाहो वैसे कर लो, ठोको लाइक बोलो हाँ, ठीक है। 61 के बाद 62 नंबर क्वेश्चन, सुमन एक कृषि भूमि को, बढ़िया क्वेश्चन है ग्रुप डी में। अब देखो आज की डेट में भी ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, और मालूम है फिर बच्चा क्या कहता है, सर पेपर बड़ा कैलकुलेटिव रहा है। अरे पेपर तो कैलकुलेटिव होगा ही होगा मेंस का, अब ऐसा तो है ही नहीं कि तुम दो ही लाइन का आंसर चाहते हो। अरे क्वेश्चन पढ़वाएगा ना कि नहीं पढ़वाएगा तुमसे। अब जैसे यही क्वेश्चन पेपर में नया आया पहली बार, तो आपको अटैक दे देगा और कहोगे सर समझे नहीं आ रहा था। अरे पढ़ना सीखो, तभी तो कहते हैं प्रैक्टिस करो, इसीलिए। बढ़िया क्वेश्चन, बढ़िया। सुमन एक कृषि भूमि की मालकिन है, उसने इसे एक तृतीय पक्ष को पांच लाख के पट्टे पे दिया। इस पट्टे से आय के अलावा वह प्रतिवर्ष छह लाख का वेतन भी पाती है। यानी छह लाख रुपया उसको एज ए वेतन प्रतिवर्ष मिल रहा है, छह लाख एज ए वेतन। देखो ये तो है ही है, क्या कह रहा है देखो भाषा, इस पट्टे से आय के अलावा वह प्रतिवर्ष छह, छह लाख रुपए का वेतन पाती है, यानी ये उसका छह लाख का वेतन हो गया ईयरली। भाषा पढ़िएगा, समझे नहीं। और कहते हैं पांच वर्ष में, अब यहां भाषा बदली, पांच वर्ष में कृषि भूमि से प्राप्त कुल आय उसके एक वर्ष के वेतन का पचास परसेंट, यानी इस छह लाख का पचास परसेंट होता है तीन लाख रुपया। और ये तीन लाख कितने साल में मिला? पांच वर्ष में। देखो क्या कह रहा है, पांच वर्ष में, पांच से भाग दे दो, यानी साठ हजार रुपया। यही साठ हजार रुपया यहां जोड़ दोगे तो कहता प्रत्येक वर्ष कितना धन अर्जित करती है, छह लाख साठ हजार रुपया अर्जित करती है। यही आंसर। अब इन्हीं क्वेश्चन को अगर आप पढ़ोगे नहीं, भाषा को समझोगे नहीं, तभी तो खेला होगा। बोलो बोलो, टेल टेल। अब एक बच्चा कह रहा है सर इकसठ समझ में नहीं आया, तो देखो तुमको यह तरीका कभी नहीं समझ में आएगा क्योंकि तुम कोशिश ही नहीं कर सकते। जिसने कोशिश किया उसको समझ में आया। भाई कोई समझो मोटा मोटा, मान लो मेरी सैलरी हंड्रेड परसेंट, उसका तैंतीस परसेंट सेविंग हो गया, मतलब खर्च कर दिया। मालिक ने हजार रुपया बढ़ा दिया, आप कह रहा सत्ताईस परसेंट खर्च कर रहे हो, तो सौ परसेंट का भी सत्ताईस, हजार का भी सत्ताईस, दोनों केस में खर्चे बराबर हैं। तो ये ऐसे कर लो, इसमें सबको तकलीफ है, सबको तकलीफ है, तो ऐसे करो ना, पहले इनकम एक्स रहा है, उसका तैंतीस परसेंट हम खर्च करते रहे, मालिक खुश हो गया। अब इनकम क्या हो गई, एक्स प्लस हजार हो गई, अब एक हेर सत्ताईस परसेंट खर्च कर रहे हैं, दोनों केस में खर्चे समान है तो दोनों वैल्यू बराबर, एक्स बराबर पैंतालीस सौ, हमारी इनकम का है प्रारंभ में पैंतालीस सौ रहा है। अब और दिक्कत है तो हवन करो, और कुछ नहीं, हवन। यदि संटी अपने मासिक वेतन का पचास प्रतिशत भोजन पर बीस परसेंट किराए पर खर्च करता है और पंद्रह सौ बचाता है, तो अब देखो पचास बीस यानी सत्तर परसेंट खर्च कर दिया, तो सेविंग कितना है, तीस परसेंट है, और यही तीस परसेंट किसके है, पंद्रह सौ के।
बोलो बोलो, टेल टेल। जीरो से जीरो काटो, तीन से गया, एक परसेंट की वैल्यू पचास होती है। तो कहता भैया उसकी monthly income as a hundred percent, दो जीरो इथे दो जीरो थे, five thousand is the right answer. Sixty three का आंसर बच्चा बच्चा कहेगा पांच हजार पांच हजार पांच हजार होगा। कैसा लग रहा है? सभी लोग पहले ठोक दो लाइक, सभी लोग लाइक करो। चलिए खुशी मिलेगी, अभी तो बहुत पढ़ाएंगे। पिचासी परसेंट वेतन खर्च करने के बाद आलोक प्रतिमाह बारह सौ बचाता है। अब ये बताओ हर व्यक्ति की इनकम क्या होती है? एज ए हंड्रेड परसेंट। पिचासी परसेंट खर्च कर दिया और बारह सौ बचा रहा है, यानी पंद्रह परसेंट बचा रहा है। और यही पंद्रह परसेंट की वैल्यू बारह सौ के है। एक परसेंट पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस अस्सी के होगा और हंड्रेड परसेंट आठ हजार की होगा। अब कहते हो सर ऐसे क्वेश्चन नहीं आते, यही तो Prakash Sir अभी थोड़ी देर में दिखाएंगे, यही तो दिखाएंगे। दो हजार इक्कीस में एनटीपीसी में यही पूछा गया। देखो PERCENTAGE अब कहीं खास नहीं आ रहा, PERCENTAGE अब हर सेट में एक आध क्वेश्चन गलती से आना है, ठीक है, और पर वो कोई टफ नहीं दे पा रहा है जो मतलब बच्चों को चाहिए जहर, सर जहर दे दो, जहर दे दो। जहर नहीं, कैलकुलेशन आती है, ठीक है, और हम उसी पर ही वर्क करते हैं। देखना अभी अभी आएंगे, अभी चिंता मत करो, थोड़ी देर में आने वाले हैं। एक व्यक्ति ऋण अदायगी के लिए प्रतिमाह एट नाइन सिक्स जीरो रुपए देता है, जो उसके मासिक वेतन का अट्ठाईस परसेंट है। अब देखो यही चीज जो हम सिखा रहे हैं ना, कैलकुलेशन देखना, अट्ठाईस परसेंट बराबर एट नाइन सिक्स जीरो। अब बच्चा क्या चाहता है आज की डेट में कि अट्ठाईस से तुरंत ही भाग चला जाए, बस यहीं से कहता है कैलकुलेटिव है, दिमाग लगाओ। कहता है उसका मासिक वेतन क्या होगा, तो हमें हंड्रेड परसेंट की वैल्यू चाहिए। अब ये नहीं कि तुम भागे दे पड़े हो, दिमाग लगाओ। देखो कैसे, पहला दिमाग ऐसे काटो, ऐसे चार से ये सात बार, चार से ये पच्चीस बार। अब ये सात से जाता नजर आ रहा है, भाग दो एक बार में, उन्नीस दो बार में, और आठ सत्ते छप्पन, आठ सत्ते छप्पन, आठ सत्ते छप्पन, बारह सौ अस्सी आ गया। फिर भी आत्मा नहीं माने तो चौरासी बारह बार में, चौरासी फिर छप्पन हो गया। अब देखा जाए इसमें किसका गुणा कर दें, पच्चीस का गुणा करना है। जीरो पच्चीस अट्ठे दो सौ बीस हासिल, पच्चीस दूना पचास, बीस सत्तर, जीरो सात हासिल, और पच्चीस सात बत्तीस, ये आंसर हो गया। बत्तीस हजार is the right answer of this question. ठोको लाइक, बोलो हाँ। चलिए।
एक कर्मचारी के वेतन में 30% की वृद्धि हुई जिसका वेतन 910 हो गया। अब एक चीज समझो, मान लो Prakash Sir पहले कितना कमाते हो हमें नहीं मालूम। अब Prakash Sir की सैलरी में अगर 30% की वृद्धि कर दी जाए तो Prakash Sir की सैलरी कितनी हो गई? 130% हो गई। ये चीज समझना है मेरे भाई, जो कि 910 के बराबर है, जो कि 910 के बराबर। बात समझ रहे हो ना भाई? 30% की वृद्धि हो गई सैलरी में, तो सैलरी कितनी हो गई Prakash Sir की? बोलो बोलो, 130% जो कि 910 के बराबर है। कहता है बढ़ोतरी होने से पहले उनका वेतन क्या था, यानी अब कह रहा है भैया 100% बता दो। आप खुद ही देखो 130 में किसका तेरह सत्ते इक्यानवे, यानी 7 का गुणा करोगे तो बस इसमें 7 का गुणा करो, 700 आंसर। वीर अपनी मासिक आय का 15% किराया और शेष का 60% गृह कार्य पर खर्च करता है। यदि 2210 रुपए बचाता है तो उसकी मासिक आय क्या है? एएलपी का क्वेश्चन है भाई। हर चीज एज ए 100% होता है, 15% वो खर्च करता है हाउस रेंट में, तो बचा कितना? 85%। और इस 85% का 60%, क्योंकि रिमेनिंग शब्द यूज किया हाउस एक्सपेंडिचर में। अब इसका 60% निकालो कैसे? छह पंचे तीस, तीस अड़छंग अड़तालीस और तीन इक्यावन, यानी दो जीरो काट दो, इक्यावन परसेंट हो गया। कितना हो गया? 51%। तो बचा कितना? 51 इसमें घटाओ तो ये समाज शायद 34% कहता है। 34% उसकी सेविंग है जो कि 2210 के है। हमको क्या चाहिए? इनकम चाहिए, 100% होते। अब देखो यहां पर आप काट, काटो, 2 से ये 17 बार, 2 से ये 50 बार, और 17 से ये जाएगा 13 बार, 130 बार, क्योंकि 17 तिरैया 221 होता है। अब 13 में एक 50 का गुणा कर लूं, तेरह पचे पैंसठ, पैंसठ सौ आंसर, ठोको लाइक, इसका आंसर 6500 आएगा। सभी का आ रहा है, बहुत खुशी की बात है। अब कुछ बच्चों का 7500 आ रहा है, तो खेला है ना इनकी जिंदगी में। अरे 6500 ही आएगा मेरे देवता, कैसे कर लेते हो गलती। तेरह पच्चे पैंसठ होता है, 75 किसके पाड़े में आ जाता है? कोई बात नहीं, मासूम सा है।
अब देखो सारे अभी 2021 के क्वेश्चन आने वाले, सारे के सारे लाइन से 10-15, मतलब 15 के आसपास अभी और करेंगे हम लोग, 85 तक करेंगे। तो अब देखना कैसे हम कैलकुलेशन करते हैं, सारा खेल कैलकुलेशन है। अब ना एक्स लेंगे ना वाई, खेल जाएँगे। और आपको यही सीखना है। अब जैसे ये क्वेश्चन है, अब, अब बच्चा कहेगा सर कैलकुलेटिव क्वेश्चन आ रहा है, तो आएगा ना, कौन रोक सकता है कैलकुलेशन को। अब देखो कहता है द डिफरेंस बिटवीन इतना ऑफ ए नंबर इतना, व्हाट इज द 58%। अब ये नहीं कि तुम 58% निकालने लग जाओ, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो 10% है। यही हमारे 354 के। पहले बोलो हाँ, अगर मैं 1% की बात करूं, 35.4 हुआ कि नहीं हुआ? हम क्या कह रहा प्रभु 58% बताओ तो हम जनवे। हमने कहा 58 का थे, 58 का उथे हैं। अब यहां जो जुझारू बच्चे हैं वो 58 का पाड़ा पड़ेंगे, एक्सपर्ट। आठ चौका बत्तीस, सर लास्ट में दो जिसके होगा वही आंसर, मुद्दा खत्म। अब देखिए कितनी फास्ट कैलकुलेशन है मेरी, आप लाइव देखिए, यही इसका आंसर आएगा। कैसा लगा बोलो बोलो, tell tell, concept is the power. चलिए 68 के बाद अभी तो मजा आएगा। Two numbers A and B are less than a third number C, कितना? 15 और 32%। मतलब तीसरा नंबर अगर 100 है तो पहला 15 कम करोगे तो 85 आएगा, दूसरे में 32 कम करोगे तो 68 आएगा। यही हमारे एबीसी हो। कहता है संख्या बी संख्या ए से कितना प्रतिशत कम है? संख्या बी संख्या ए से कितना परसेंट कम है? दोनों का अंतर, दोनों का अंतर 17 आया, और किससे देखना है? 85 से देखना है इंटू 100, क्योंकि जिससे कंपैरिजन करोगे उसकी वैल्यू से डिवाइड करोगे 20% आएगा। 69 का आंसर 20% हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा। बोलो बोलो, टेल टेल। चलिए 69 के बाद 70 नंबर 24/7/2021। अब कितना अपडेटेड चाहिए? कहता है 19% इंटू 16% इंटू 1480, इनमें से किसके बराबर?
चलो देखो सभी में 1480 लिखा है, हमें कोई तकलीफ नहीं, ये तो सब में लिखा है। अब ये 8 यानी 16 का आधा 8 हुआ, क्योंकि इसने 8 बोला है, तो देखो इसका ये डबल कर रहा है कि नहीं कर रहा है, डबल भी कर रहा है, यानी पहला ही आंसर हो गया, आपको कहीं चेक करने की जरूरत नहीं। सर क्यों? 16 का आधा 8 तो 19 का डबल 38, पहला ही आंसर है, क्योंकि जो इसकी कैलकुलेशन से आएगा वही पहले की कैलकुलेशन से आएगा, आएगा। मेरे करण अर्जुन आएँगे, ठीक है, बोलो बोलो, टेल टेल, अरे ठोको लाइक। कहता है अब देखो यहां, अब यहां हिंदी इंग्लिश वाला कंफ्यूज आ जाएगा। 2/5 ऑफ 7 ऑफ 3/5 ऑफ ए नंबर इतना, यानी कोई नंबर एक्स है उसका 3/5, 7/17, 2/5, ये हिंदी वाले से पढ़ रहा हूं मैं, 84 है, उस संख्या का 40% बताओ। मासूम से दोस्तों पहले काटो, सात या इक्कीस दूना बयालीस, यानी ये दो बार में गया, सत्रह पच्चीस पिचासी दसा, यानी x बराबर 850 आया, x बराबर 850। अब हमका इसका क्या चाहिए, 40% चाहिए। चलो ऐसे कर लेते, 40% ही निकाल लेंगे। देखो कहते हैं जो ये PERCENTAGE है ये दो जीरो माँगता है। अब 4 का गुणा कर दो, जीरो दो हासिल बत्तीस दो चौंतीस, 340 इज द राइट आंसर, यानी 71 का आंसर 340 आएगा, आएगा, आएगा। बढ़िया से सीखिए, मोहब्बत से जानिए, ठीक है। एक बच्चा कह रहा मेरा नाम ले लो, ले लेते मेरे भाई, खुश हो जाना तुम मदन जी, ठीक है। अब तो खुश ना। जब पड़ोसी अपने बच्चे से कहे कि भैया से कुछ सीखो, ठीक है, भैया कुछ कर रहे हैं, इनसे जाके सजेशन मांगो, उस दिन खुश होना चाहिए कि हम इस काबिल हो गए। नाम आम में कुछ नहीं रखा मेरे भाई, कुछ नहीं रखा, नाम बनाना पड़ता है, ठीक है, यही हकीकत। आप पहले अपने जीवन में कुछ भी कर रहे होगे, 100 बुरे काम किए होंगे, 100 बुरे काम किए होंगे, और एक कोई अच्छा काम किया होगा तो वो 100 बुरे काम भूल जाता है आदमी, अच्छा काम याद रहता है। अब सर ये ऐसी बात कह कर रहे हो, तो उल्टा भी इसका सही है। मान लो आपका कोई रिश्तेदार है, कुछ ज्ञान भी जरूरी है, तुमने उसके लिए या रिश्तेदार के अपने दोस्त के लिए पूरी, मतलब जब तक दोस्ती थी तब तक तुमने बहुत अच्छा काम किया, और एक दिन कोई मिस्टेक हो गई तो वो दोस्त तुम्हारी अच्छाइयों को भूलकर उस मिस्टेक से क्या दूर हो जाएगा और जिंदगी भर का दुश्मन हो जाएगा। समझ गए? इन सब चीज को मैनेज किया जाता है। कैसे? सॉरी बोल पढ़ेंगे और पढ़ेंगे। इकहत्तर के बाद बहत्तर नंबर क्वेश्चन, ये लो फिर से इकहत्तर ही आ गया। क्या चाहता है मुझसे ये? बहत्तर, पचास percent of a number twenty one less than four by five. अगर एक्सपर्ट हो तो आप दिमाग लगाओ सर कैसा, पचास परसेंट इसे कहते हैं, इसे ये समाज अस्सी परसेंट के नाम से जानता है और इन दोनों का अंतर तीस परसेंट होता है, बच्चा बच्चा जानता है। और यही इक्कीस के बराबर हमका क्या चाहिए, हंड्रेड परसेंट चाहिए। कहते हैं इसमें सात बटा दस का गुणा करोगे, हाँ जीरो गया तभी सात या इक्कीस आएगा, तो इसमें भी सात बटा दस का जीरो गया, सत्तर इज द राइट आंसर। ठोको लाइक, बोलो हाँ, कैसा लगा, खुशी मिली कि नहीं मिली? पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा। बहत्तर के बाद तिहत्तर नंबर, यदि पहली संख्या का चालीस परसेंट बारह के बराबर और दूसरी का पचास परसेंट चौबीस के बराबर, पहली संख्या दूसरी संख्या का अनुपात। अब देखो यहां जुझारू नहीं होना है, आप एक चीज देखो मोटा मोटा, हमका पहले का हंड्रेड परसेंट चाहिए, यानी चालीस का ढाई गुना होता है हंड्रेड परसेंट, तो बारह का ढाई गुना तो तीस होता है। पहले बोलो हाँ, ये सब अब ओरल आने चाहिए। अरे चालीस परसेंट बराबर बारह के, चलो आप मोटा मोटा दस परसेंट बराबर तीन के होगा, हंड्रेड परसेंट बराबर तीस के, ऐसे समझ लो। तो पहली संख्या तीस और कह रहा पचास परसेंट चौबीस के, तो हंड्रेड परसेंट अड़तालीस के। काटो कैसे, ये पांच बार में जाएगा और ये आठ बार में, five is to eight is the right answer. तिहत्तर के बाद चौहत्तर नंबर, सारे दो हजार इक्कीस हैं, आप देख लो। जो बच्चा घबराया करता था, कष्टों में जिया करता था, खेलो हमारे साथ। यदि किसी संख्या का अट्ठाईस परसेंट बीस के बराबर है, अट्ठाईस परसेंट बीस के बराबर है, तो उनचास परसेंट की वैल्यू चाहिए। अब देखो कैसे करते हैं, अभी तुम्हें दिखाएंगे पेपर में बच्चा जाके क्या करता है वो भी तुम्हें बताएंगे। सात से ये चार बार में गया, सात से ये सात बार में गया, चार में किसका गुणा करोगे पांच का, तो सात में भी पांच का गुणा करोगे पैंतीस आएगा। यही आंसर है। चौहत्तर का आंसर पैंतीस है। और बच्चा पेपर में क्या करेगा, कोई संख्या है एक्स, उसका अट्ठाईस परसेंट, आजकल हमने देखा है बच्चे ऐसे ही कर रहे हैं, बराबर बीस के। अब देखो देखो फिर ओके बाद क्या करेगा, अट्ठाईस बीस के, सर चार से ये पांच बार में गया, ये सात बार में गया, एक्स बराबर पांच सौ बटा सात आया।
अभी 500 बटा सात का हमका उनचास परसेंट चाहिए तो उनचास बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो, सात से ये सात बार में सात पना पैंतीस। अब आप दोनों सॉल्यूशन में देख लो, ऐसे आप दो चार क्वेश्चन में कैलकुलेशन करोगे और ऐसे दो चार क्वेश्चन में कैलकुलेशन, आपको वास्तव में सिर दर्द की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। समझ गए? तो आपको कॉन्सेप्चुअल समझना है मेरे भाई, ये नहीं फास्ट कुछ नहीं होता। बच्चा सोचता है कि Prakash Sir फास्ट बना दे, कहां बना रहे हैं? अरे हम बनिया पंडित हैं, पर बनिया समझो मुझे, दुकान हमारी भी है। मोटा मोटा दिख रहा है कि अट्ठाईस उनचास का रेशियो चार बटा सात, चार बराबर बीस के तो सात बराबर पैंतीस, मुद्दा खत्म। सब सीखोगे पेपर के बाद। अब कह रहा पचास परसेंट का पांच सौ है तो इसका कितना होगा? अरे मोटा मोटा ये ढाई सौ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? तुम्हें नहीं दिख रहा होगा। अरे पांच सौ रुपया है तुम्हारे पास, उसका आधा कितना होता है? ढाई सौ। तो बताओ ये पच्चीस पच्चीस सौ का दस ही परसेंट तो होगा ढाई सौ, मुद्दा खत्म। अब कहो एक्स वाई जेड माने तो मनवाओ हमसे। Which number is forty percent less than eighty? अब देखो इनमें से कौन सी संख्या अस्सी से चालीस परसेंट कम है? तो कहने का मतलब अस्सी तो है, चालीस परसेंट कम यानी साठ परसेंट की वैल्यू चाहिए। PERCENTAGE बली मांगता है दो जीरो की, अड़छंग अड़तालीस आंसर। नहीं समझे? अब यही क्वेश्चन आते हैं एनटीपीसी में, देख लो, जो कल को कह दो सर why this. समझो कॉन्सेप्ट को समझो। चालीस परसेंट कम, हर चीज अपने आप में हंड्रेड परसेंट है। तुम गए धनिया लेने, भैया चालीस परसेंट कम कर दो, तो वो किसका चालीस परसेंट कम करेगा? जब तुम कहोगे एक किलो या ढाई सौ ग्राम पांच सौ ग्राम कुछ बोलोगे, उसी का चालीस परसेंट कम करेगा। यानी वो चीज आपको अब साठ परसेंट देगा। अस्सी का साठ परसेंट, दो ठो जीरो खाया, अड़तालीस पाया। कहता है पचहत्तर परसेंट का पचहत्तर परसेंट। अब देखो आप लोगों को क्यों इस स्क्वायर सिखाए गए, ये इसके स्क्वायर सिखाए गए। पांच का पच्चीस होता है तो सात के बाद आठ, छप्पन पच्चीस आता है। PERCENTAGE PERCENTAGE दो बार, यानी चार डिजिट के बाद दशमलव, क्योंकि one by hundred one by hundred करना पड़ेगा। अब इन्हीं को तो सीखना है, तभी तो स्पीड बनेगी। कोको लाइक सेवेंटी सेवन के बाद seventy eight, find the value of x if twenty percent of seventy five बराबर इतना। अब ये देखो बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा पांच किसका, पचहत्तर का, और दो सौ पच्चीस का x परसेंट, चलो x बाई सौ लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, अब लिख दिया सो लिख दिया। पांच से ये गया पंद्रह बार। अब इसका, इसका अंतर कितना आया, दो सौ दस आया।
यहां कुछ गड़बड़ है। अच्छा 420 में देख नहीं पाया, इधर 420 भी लिखा है, इसीलिए मैंने कहा कुछ गड़बड़ है। कितने आएगा, x गुणे 420 बटा 100, कट्टा पिट्टी कर लो, कट्टा पिट्टी, इससे दो बार में गया, दो से ये 50 बार में गया, द वैल्यू ऑफ x 50 आया। अब एक बच्चा ऐसे कर रहा है, एक बच्चा और एक्सपर्ट है, वो कहता है सर 75 का 20% 15, वो सीधे लिखता है क्योंकि एक बटा पांच पंद्रह, इसका अंतर सीधे 210 बराबर 420 का एक्स परसेंट। उसे साफ साफ समझ में आ गया कि एक बटा दो बराबर एक्स परसेंट, इसका मतलब एक्स बराबर 50%। एक बच्चा ऐसे करता है, तो दोनों में अंतर है। क्यों? जो कलम चलाएगा और जो स्वयं से थोड़ा बहुत सोचेगा, ये नहीं कि जुझारू के तरीके हमारे तरीके कैलकुलेशन करेगा, वो कहां से बादशाह। मेरे भाई जितना कैलकुलेशन यहां से करोगे उतना ही पेपर में खुशी मिलेगी। अब देखो लाल कलर वाला सोल्यूशन अच्छा दिख रहा होगा और इतना कर डाला तो हमारी जिंदगी का खेला है। 78 के बाद किसी संख्या से 106 घटाने पर प्राप्त संख्या मूल संख्या के 47% के बराबर है। अब एक चीज देखो, हर एक संख्या अपने आप में 100% होती है और उसमें 106 घटाया, भाई कोई संख्या आप मोटा मोटा समझो, कोई संख्या 100% है, 106 कम करा तो वो 47% बची, यानी, यानी इसका डिफरेंस जो है वो 53% बराबर 106 के। बोलो हाँ, यानी 1% बराबर 2 के। हमसे कहता है सर साढ़े ग्यारह का मतलब साढ़े ग्यारह परसेंट चाहिए, दोनों साइड साढ़े ग्यारह का गुणा कर दो, 23 आंसर आएगा। लेटेस्ट अपडेटेड क्वेश्चन करा रहे हैं, अब इससे ज्यादा फास्ट नहीं होता। अब फास्ट कैसे होता है ये भी समझ लो। अब ये लाल कलर से लिखा तो काहे लिखो, हर चीज 100%, 106 घटाया 47 यानी 53% बराबर 106, 1% बराबर 2, साढ़े ग्यारह का डबल 23, मुद्दा खत्म, ठोको लाइक। तो ये क्वेश्चन ओरल बनेगा। ये क्वेश्चन कैसे बनेगा? ओरल बनेगा, बनाने वाला चाहिए। अब कुछ इंटू इंटू करेंगे तो इंटू ही करते रहेंगे। सर आप मन में ही मैथ करा रहे हैं, अरे मेरे देवता बताओ हम क्या करें। अब ये मन में ही तो करना पड़ेगा, अब इनमें भी अब पेन चलाओगे तो फिर हो गया, फिर सिलेक्शन नहीं होना है, फिर प्री निकलता है, फिर मेंस के लिए बड़े मुद्दे हैं।
एनटीपीसी वालों, ग्रुप डी वालों, बढ़िया से पढ़िए, सब होता है। कुछ क्वेश्चन अब इनकी आदत डालो, ब्लड में सिरिंज नहीं लगाना है, हाँ कि नशा करना है। सीखो ओरल, किसी संख्या के 60% को 36 में जोड़ा जाए तो वही संख्या बन जाती है, तो वह संख्या क्या है? अब देखो ऑप्शंस में देखो, 90 का 60% चौवन, चौवन छत्तीस, नब्बे ही होता है, यही आंसर, मुद्दा ही खत्म। तो नहीं आपने तो पहले ठोक दिया, चलो 100 वाला ले, 100 का 60% 60, 60 36 96, गलत। 75 का 60% निकालो, 20% 15, 60% 60, ए 60% 45, 45 36 कभी 75 नहीं होता, 80 का 48 36 कभी 80 नहीं होता, 90 आंसर। कैसा लगा? कहता है यदि किसी संख्या के 60% को 36 में जोड़ा जाए तो वही संख्या प्राप्त होती है। तो 90 का 60% चौवन होता है, चौवन छत्तीस नब्बे होता है। बोलो बोलो, टेल टेल। और यही क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस में भी होता है। देखो आप अभी PERCENTAGE बहुत सीखोगे, आप क्या सोच रहे हो, PERCENTAGE, profit loss, discount, SI, CI, ठीक है, ये सब हम ऐसे ही पढ़ाते हैं, कोई वो नहीं, आदत डलवाएँगे आपकी सोचने में। कहता है किसी संख्या का 40% उसी संख्या की 4/5, तो इसका अर्थ क्या हुआ, 80% हुआ ना, 46 कम है, यानी 40 80 का अंतर आया 40%, यही बराबर 46 की हो गया। हमसे कह रहा भैया 100% बता दो, 100% बताएँगे, सीधी बात, 100 से बड़ा आंसर आएगा, मुद्दा खत्म। 100 से बड़ा क्या, 115 ही होगा। देखो ये 2 हो गया, ये 5 हो गया, इसमें 23 का गुणा होगा तो इसमें भी 23 का होगा, 115 आंसर होगा। ठोको लाइक, कैसा लग रहा है? बोलो बोलो, टेल टेल। चलिए बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। 81 के बाद 82, एक संख्या का 35% दूसरी संख्या के 30% के बराबर। अब इसमें क्या, पहली संख्या का 35% दूसरे के 30% के बराबर है। तो कहता है उनका रेशियो बताओ, ये x है, इसको ज्यादा है तो y ले लो भाई, उस कट्टा पिट्टी करना भाई तभी रेशियो आएगा। ये 5 से गया 6 बार, ये 7 बार, यानी x अपॉन वाई बराबर छह बटा सात। Six by seven is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर सिक्स बाई सेवन आएगा, सिक्स बाई सेवन आएगा। बोलो बोलो, टेल टेल कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है किसी संख्या के आधे का एक चौथाई 25 है। कोई संख्या x है, उसके आधे का एक चौथाई कितना है, 25 है, ये बोला गया। तो अब संख्या कितनी हो गई, तो 200 हो गए, और 200 का 20% चाहिए, 40 आंसर आएगा।
200 का 20 परसेंट चाहिए, 40 आंसर आएगा। एक संख्या के बयासी परसेंट और तिहत्तर परसेंट का अंतर बहत्तर है, यानी दोनों का जो अंतर है वो नौ परसेंट होता है, यही बहत्तर के। तो एक परसेंट बराबर किसके, नौ अट्ठे बहत्तर आठ के। कह रहा है अड़तालीस परसेंट बताओ, अड़तालीस का इत्थे अड़तालीस का उत्थे, अठियठ चौसठ यानी तीन सौ चौरासी आएगा। मुद्दा खत्म। कैसा लग रहा है भैया? ऐसी ही कैलकुलेशन फास्ट होती है, पेपर में जाकर फास्ट नहीं होती। चलिए प्यारे दोस्तों, 85 नंबर क्वेश्चन। अब ये अच्छा क्वेश्चन है, पिचासी नंबर अच्छा क्वेश्चन है। जर्नल करोगे एक पेज भर जाएगा, एक पेज भर जाएगा। जो किताबी कीड़े होंगे एक पेज भर के पेपर बर्बाद कर देंगे। अब ऑप्शंस में आओ, एक संख्या का 25 परसेंट दूसरे के 30 परसेंट से सात अधिक है और संख्याओं का अंतर 29 है, तो कहीं ना कहीं सारे ऑप्शंस का अंतर 29 होगा। तो ये तो बात सभी में लागू हो गई कि सभी का अंतर 29 ही है। हाँ 29 ही होगा। 40 में 11 गया उनतालीस है, ये भी 29 ही होगा, सब होगा। अब देखो दिमाग क्या, उनतालीस का 25 परसेंट जो भी आए वाट एवर, इसका 30 परसेंट, तीस दस का 30 परसेंट तीन होता है और ये दशमलव में आएगा, तो ये इंटीजर ये दशमलव में, तो कहां से हमारा अंतर सात आएगा, यानी ये गलत। ऐसे ही सीखना है। अब 40 का तो ये तो ठीक है 10 ही आएगा इंटीजर वैल्यू, अब इसका 30 परसेंट निकालोगे तो ये 3.3 आएगा, अंतर सात नहीं आएगा। 34 का 25 परसेंट तो 17, 17 का आधा साढ़े आठ, का 25 परसेंट साढ़े आठ आया यानी, और 5 का 30 परसेंट डेढ़ आया। अंतर अब दोनों देखो, दोनों इंटीजर नहीं है, रियल नंबर है। अब इनका डिफरेंस देखो सात आ गया, तो यही आंसर है, समझे नहीं? और अगर आप किताब का सॉल्यूशन खोल लोगे ना तो कभी इस क्वेश्चन को कभी जीवन में अटेम्प्ट नहीं करोगे। और बताओ, अटेम्प्ट ही नहीं करोगे, ठीक है। तो इसे कहते हैं कॉन्सेप्ट, जो पढ़ेगा वो बढ़ेगा। तो वाया ऑप्शंस इसको बनाइए। बात समझ में आई कि नहीं आई? बोलो हाँ।